Hello दोस्तों, नमस्कार, welcome to study with Sachin sir. जवाहर नवोदय विद्यालय का 30 अप्रैल 2022 को जिन बच्चों ने एग्जाम दिया था उनके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में हम जवाहर नवोदय विद्यालय द्वारा जारी किए गए नोटिस के बारे में जानने वाले हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय ने एक नोटिस जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया कि 30 अप्रैल 2022 को जिन बच्चों ने एग्जाम दिया था उन विद्यार्थियों को और उनके गार्जियंस को सूचित किया जाता है कि गार्जियंस और विद्यार्थियों ने अपने प्रवेश पत्र की छात्रा पर प्रति संबंधित प्रधानाध्यापक के हस्ताक्षर कराकर परीक्षा के समय केंद्र पर बाद में कार्यालय में जमा नहीं किए तो वह 29 जून तक उसे जाकर जमा कर दे। मतलब समझिए कि जब आपका एडमिट कार्ड आया था तो उसमें बाद में नवोदय विद्यालय ने एक करेक्शन करके अपडेट दिया था कि जवाहर नवोदय विद्यालय के प्रवेश पत्र में प्रधानाध्यापक के साइन होने चाहिए। अगर प्रधानाध्यापक का साइन नहीं होगा तो उन बच्चों का एडमिट कार्ड मान्य नहीं होगा या फिर उन्हें परीक्षा नहीं देने दिया जाएगा। उसके बाद नवोदय विद्यालय ने कुछ समय दिया कि अगर आप एडमिट कार्ड में नहीं करा पाए हैं तो आपको कुछ टाइम दिया जाता है, आप दोबारा से जाकर अपने एडमिट कार्ड में करेक्शन कराकर प्रिंसिपल की साइन कराकर उसे नवोदय कार्यालय पर जमा कर दें। तो कुछ लोगों ने जमा किया, कुछ लोगों ने अभी तक जमा नहीं किया, तो उसी के बारे में नोटिस जारी की गई है और बताया जा रहा है कि 29 जून तक आप जाकर उसे जमा कर दें, अन्यथा आपका रिजल्ट में दिक्कत होगी या फिर आपको एडमिशन कराने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए ये अपडेट बहुत ज़रूरी है। ये अभी किसी दूसरे ज़िले में आया था, तो आप चाहे जहाँ के हो, हो सकता है कि अगर आपने ना कराया हो या फिर गलती से आप भूल गए हो तो आप जाकर देख लीजिएगा और इसको ज़रूर करा दीजिए। उनतीस जून तक ये लास्ट डेट है, उसके बाद आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपने नहीं कराया है तो। और अगर आप जानना चाहते हैं नवोदय विद्यालय का रिजल्ट कब आएगा तो उसके बारे में डेली वीडियो बन रही है और डेली आपको अपडेट दिया जा रहा है कि नवोदय विद्यालय का रिजल्ट कभी भी आ सकता है, क्योंकि नवोदय विद्यालय पिछले बार अभी तक रिजल्ट जारी कर दिया था और इस बार रिजल्ट जारी कर काफ़ी ज़्यादा देरी कर रहा है, तो इसलिए जल्द ही आपका रिजल्ट आने वाला है, का इंतजार आपका खत्म होने वाला है।